नवश्कार आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल पर आप देख रहे हैं ख़वरे फटा फट तो चलिए सुबह की गर्म गरम चाय की चुस्कियों के साथ लेकर हाज़र हूँ आपके लिए दिन भर की गर्वा गरम खुट रही तो दोस्तों हाल फिलहाल में देश और दुनिया यहम फैस ले रहे हैं श्कुस के सीमा पर भी लगातार कई अथना इघपित ह Yak यह की फारी हैं और इसके अलावा जो स्थे नाभने छिद्व सिनमा घरों के खुलने के लिए गाइडलाइन्स जारी 50% टिकेट बिक्री के अलावा ये होंगे बर्लाव ट्रप ने फिर दिया भार्तियों को जटका एक्ट 1B वीजा पर लिया ये बड़ा फैसला क्या अब इंसानों को कोरोना से घोड़े बचाएंगे को मिली एंटी सेरा ट्राइल की मंजूरी ट्रेन शूटने से आदा घंटा पहले करा सकते हैं टिकेट बुकिंग 10 ओक्टबर से बदल रहे हैं नियम युवाओं के रोजगार के लिए योगी सरकार का मेंगा प्लैन 4,50,000 लोगों को मिलेगी नौकरी डबलो एच ओ ने कहा इस से उर्भी के खबरे और अब्डेट्स निकल कर सामने आ रही हैं जिनके सही और सधीक जानकारी हम आपको आंगे इस वीडियो में देगे बस आप वीडियो के साथ अंतर तक बने रहे हैं और आप ये जो अपना प्यार और सपोर्ट हमारे साथ बनाए रखते हैं उसे इसी सरीके से बरकार आ रखें क्योंकि यहीं आपका प्यारों सपोर्ट हमें बहुत ही पीट कहता है तो बस आप इसी तरह से हमारे साथ बने रहे हैं और अपनी विचार अपनी उपीडियों हमसे जरूर शेयर कीजिए कमिंशेशन के तुरू तो चलिए एक एक करके जान लेते ह 67,57,132 हो गई मंगलवार को 986 लोगों की मोत हुई संक्रमन के चलते अब तक 1,45,555 लोगों की जान जा चुकी है वही राहत की बाद तो ये भी है कि कोरोना से अब तक 57,44,694 लोग ठीक हो चुके हैं मंगलवार को 18,945 लोग ठीक होकर लोट चुके हैं अभी 9,783 मरीजों का इलाज हो रहा है चलि बढ़ते हैं बगली खबर की ओर केंदर सरकार के निरेश पर योगी सरकार ने बड़ा एहलान किया योगी सरकार ने उतर प्रदीश में 1.500,009 नहीं जन सेवा केंदर यानि की common service center खोलने का ने नहीं लिया है योगी सरकार के इस फैसले के बाद रा रहाने के प्रती ट्रांडिक्षिन चार रुपए के जगा 11 रुपए करने का फैस्टा लिया है से सी देश के सभी राज्यों में प्रिपल पी मॉडल पर काम करती हैं जनसेवा किंद्रों पर कई तरह के काम किये जाते हैं अगर आप इस जनसेवा किंद्र खोलना चाहते हैं त लोगों की सुरक्षा के लिए हमने एस ओपी तयार की हैं जिसके सिनमा घरों में 50% लोगों के बैटने की अनुमती होगी एक कुर्सी छोड़कर बैटने की व्यवस्ता होगी मास्क लगाना आनिवार्य होगा साथ में सैनिटाइजर जरूरी है जो वेड़कर ने बताया कि क एक फिल्म दिखाया जाना या इस बारे में गोश्णा किया जाना अनिवार्य होगा उन्होंने कहा एक शो खत्म होने के बाद दूसरा शो शुरू होने से पहले पूरा होल को सेनिटाइज करना होगा सिंगल स्क्रीन में टिकेट बुकिंग के लिए जाधा खिड़क्या कि प्रदान मंत्री नरेंदुर मोदी को कोई फरक नहीं पढ़ता और वो कीवल अपरी ऺचाबी बचाते हैं जबकि का कॉंग्रेस सरकार अपनी शवी के बारे में नहीं सोच थी अगर कॉंग्रेस के सरकार होती तो चीन को पंदा मिनट में बाहर निकाल फेक्टिव मैंसे गोस्तो आपका समर्थन किसे हैं मोधी जी या फिर राहुल गान ही नीचे कमेंट शर्शन में ज़रूर बताईएगा चले बट्या वगली घुबर की और अमेरिकी राष्ट्रपती चुनाव से पहले डोनाल ट्रम्प ने H-1P वीजा को लेकर एक नया आदेश जारी किया जिसे भारतियों के लिए एक बड़ा चटका माना जा रहा है ट्रम्प प्रशाशन ने दूसे देशों में कुशल श्रमिकों को दिये जाने वाले वीजा किसम क्या घजाने का फैसला किया सरकार का कहना है कि एक अदम अमेरिकियों के हित की रक्षा के लिए उठाया गया है जिन्हें कोरोना महामारी के चलते आर्थिक मोचे पर नुकसान उठाना पड़ा अधिकारियों के अनुसार H1B नॉन इमिग्रेट के कारण पांच लाग से जाधा अमेरिकियों को अपनी नौकरी से हाथ दोना पड़ा अमेरिका में 3 नौवंबर को राष्ट्रपती चिराब होने है ऐसे में ट्रम्प के इस पैसले को वोचस को लुभाने का प्रयास भी माना जा रहा है चलिए बढ़ते हैं अगली हवर की ओर भारत के औश्दी माहनी अंतरक ने कोरोना वाइरस महामारी के संभावित इलाज एंटी सेरा का इंसानों पर ट्रायल के लिए मंजूरी इंडिन काउंसल ऑफ मैनिकल रिसर्च को मंजूरी दी है ICMR के अधिकारियों ने बताया कि एंटी सेरा घोडों में अख्रिया सास कोव्टु का इंजेक्शन दे कर विक्सित किया गया है ICMR के महानी देशक डॉक्टर बल्राम भारगव ने मंगलवार को प्रेस कॉन्फरेंस में यह जानकारी दी उन्होंने बताया कि एंटी सेरा का विकास ICMR डेहदराबाद इस्थर्फार्मस्टिकल कंपनी बायलोजिकल इलमजड के साथ मिल कर गिया हमें अभी अभी उसका क्लिनिकल ट्राइल करने की अनुमती मिल गई रुकिये खबरें खत्म नहीं हुई है यह सिसला लगाता यूही जारी रहेगा और आप चाहते हैं कि आप कोई भी खबर मिस ना करें कोई भी अपडेट आप से नाश होगी तो अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे बैल आइकन को दबादीजे ताकि आप तक नोटिफि मौसम में भाग के माने तो अंद्वान और निकोबार भी समुहों में भारी वर्षा की संभाबना हैं अगले पांच दिनों के दोरान उतर पश्चिम भारत के अधिकान शिशों में मोसम शुष्क रहेगा वहीं दिल्ली हर्याना पंजाब और राजस्थान में मोसम शुष् सब्सक्राइब के बाद के जाए तो यहां पर भी मौसम ने करवट ली हैं मौसम में बाग के रुसार बिहार से 10 अक्टूबर्स से पहली मौनसुन बिदा हो जाएगा सवकारी तेल कंप्णियों ने आज फिर से डीजल और पेट्रोल के दाब में कोई फेर बदल नहीं किया अज लगा अतार 15 दिन पेट्रोल 81.06 और डीजल 7.46 मुबाई में पेट्रोल 87.64 और डीजल 8.69 और डीजल 7.99 में चन्ने में पेट्रोल 84.14 और डीजल प्रति लीटर ह चलिए बढ़ते हैं बगली खबर की और चार्ट ट्रेन के छूटने से 30 मिनट पहले बनेगा COVID के समय में नियम में बदलाव करते हुए railway ने दूसरा reservation चार्ट ट्रेन चूटने के 2 घंटे पहले बनाना तैग किया था लेकिन 2.12 से नियम में बदलाव करते हुए अब फिर से दूसरा reservation चार्ट ट्रेन के छूटने से पहले 30 मिनट पहले होगा दूसरा चार्ट तयार होने से पहले टिकेट बुकिंग की सुवेदा ओनलाइन और PRS टिकेट काउंटर पर उपलब्द होगी WHO के प्रभुक ने कहा कि COVID-19 के हिलाफ एक वैक्सीन साल के अंतक तयार हो सकती है संगतन ने हालंकिस पर विस्तार से कोई जानकारी नहीं दी WHO के महाने देशक टेट्रास ने सभी नेताओं के द्वारा एक जुट्टा और राजडितिक प्रतीद बद्दता का अवबान किया कि वो टीके के उपलाब्द होने पर उनका समान वित्रण सुनिशित करें तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही खबरों का यह सलसला यही हत्म करते हैं लेकिन आप तक यह बड़ी बड़ी खबरी लगाता यूँ भी पहुचाते रहेगे आप बस चैनल के साथ बने रहेए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे और अपनी फैमिल फ्रेंज के साथ इसे शय भी कीजे और इसे लाइक भी कीजे और अगर अपने वीडियो एंड तक देखा है तेन मेक शोर कि आपने खबरों के बारे में अपने विचार हमसे साजा करें और प्रनाम भी मेंचिन करें धन्यवाद